नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Realme Nazo 55G vs. Realm C33 का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Nazo 55G में 6.45 इंच जबकि Realme C33 में 6.46 इंच की लेंथ मिलती है जो की सेम जैसी ही है विडि की बात करें तो नाजो 55G में 2.96 इंच जबकि Realme C33 में 2.98 इंच की विद्थ मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो नाजो 55G में 190 ग्राम्स जबकि Realme C33 में 187 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही इपस LCD की डिस्प्ले मिलती है असपेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो नाजो 55G में 6.6 inches जबकि Realme C33 में 6.5 inches मिलती है Display Resolution नाजो 55G में 1080 by 2408 और Realme C33 में 720 by 1600 मिलता है Screen to Body Ratio नाजो 55G में 85.49 प्रतिशत जबकि Realme C33 में 82.06 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो नाजो 55G में 400 प्रतिश जबकि Realme C33 में 270 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशताई की जोकी Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा Features कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें Man Camera की तो नाजो 55G में 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और Realme C33 की बात करें तो इसमें भी हमें 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera और आखे में depth camera देखने को मिलता है बात करें विडियो camera की तो Nazo 55G में 7 different type के features मिल जाते हैं और Real EC 33 की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Nazo 55G में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 3 different features मिलते हैं और, Realme C33 में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें चार डिपरेंट फीचर्स मिलते हैं। अई अब बात करते हैं हाद्वेर के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफरमेशन देखते हैं। हाद्वेर में सबसे पहेले CPU जो की स्पीट के हिसाब से देखा जाये तो फोन में सबसे इंपोर्टेंट पार्थ है उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो, नाजो 55G में माली G57MC2 जबकि Realme C33 में माली G57MP1 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो, नाजो 55G में MediaTek Dimensity 810MT6833 और Realme C33 में Unisoc T612 मिलता है। बात करें RAM की तो, नाजो 55G में 3 वेरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 4GB, 4GB, 6GB की रेम मिलती है जबकि Realme C33 में 2 वेरियंट देखने को मिलता है। जिसमें 3GB, 4GB RAM मिल जाती है। बात करें internal memory जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं वो, नाजो 55G में 3 वेरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 64GB, 128GB, 128GB की स्टोरेज मिलती है जबकि Realme C33 में 2 वेरियंट देखने को मिलता है, जिसमें 32GB, 64GB स्टोरेज मिल जाती है। expandable memory दोनों फोन में up to 1TB है, ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में Android V12 देखने को मिलती है, बाटरी की बात करें तो दोनों फोन में 5000MH देखने को मिलती है, अईए अब में फीचर को देखते हैं, colors की बात करें तो, Naso 55G में 2 colors जबकी, Realme C33 में 3 colors option मिलते हैं, सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, Naso 55G में 3 variant देखने को मिलते हैं, जो की 4GB RAM 64GB Storage के साथ 15,999 रूपीज, 4GB RAM 128GB Storage के साथ 16,999 रूपीज, 6GB RAM 128GB Storage के साथ 17,999 रूपीज में मिल जाता है, वही अगर बात करें Realme C33 की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं, जो की 3GB RAM 32GB Storage के साथ 10,990 रूपीज, 4GB RAM 64GB Storage के साथ 9,999 रूपीज में मिलते हैं, दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो, Realme Naso 55G में 7 फायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Realme C33 की तो उसमें 7 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है, Finally बात करें है result की तो, डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है, Main Camera में Realme C33 आगे है, Front, Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है, Performance में Naso 55G आगे है, दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं, पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें, Vivo Y72 5G है, दुसरा Realme 9 Pro Plus 5G है, तीसरा Samsung Galaxy A33 5G है, और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Tecno Spark 8 भी है, और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना,